सो गाइज, यूएस तो Israel के साथ खड़ा है, पर क्या भारत का रुख आपको पता है? पैलेस्टीन, Israel या फिर न्यूट्रल? क्या है भारत का असली स्टैंड, या फिर भारत खेल रहा है शतरंज का गेम? चलो डिकोड करते हैं इस चीज़ को और देखते हैं कि इंडिया क्या बोल रहा है बाबा Israel- hamas वॉर के बारे में। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो guys, India stand vis-a-vis west से ज़्यादा जुड़ा है या ग्लोबल साउथ से, ये ज़्यादा बड़ा सवाल है। अब ग्लोबल साउथ से आपको याद आना चाहिए ग्लोबल साउथ समिट जो इंडिया ने भी अभी इनिशिएट की थी, राइट। इंडिया ने ग्लोबल साउथ समिट करवाई थी वर्चुअल, और उसी के साथ साथ जी ट्वेंटी समिट भी हुई थी, तो ये उससे थोड़ा बहुत रिलेटेड है और देखेंगे हम लोग क्या मिक्स मसाला है यहाँ पे। So it is now closer to western countries. ऐसा कहा जाता है ना कि साउथ में होते हुए भी, ग्लोबल साउथ का पार्ट होते हुए भी इंडिया जो है वो वेस्टर्न कंट्रीज से ज़्यादा करीब आ गया है। एंड ये चीज़ किस तरह से इम्पैक्ट करेगी इंडिया के डिफरेंट पावर्स को, यानी कि वेस्ट एशिया और इंडिया का जो रिलेशन है, का जो संबंध है, उसको किस तरह से ये इम्पैक्ट करेगी, और उसी के साथ साथ इंडिया का रिलेशन ईरान, Israel का जो चीफ राइवल है उसके साथ कैसा है। आपको तो पता है ईरान और इंडिया के रिलेशंस अच्छे हैं और ईरान जो है वो Israel का चीफ राइवल है। तो अब इस Israel- hamas वॉर में अगर इंडिया किसके साइड पे है, इस पॉइंट के ऊपर बहुत सारी चीज़ें डिपेंडेंट है, समझ रहे हो ना, समझ रहे हो? वही चीज़ें हैं यहाँ पे जो हम लोग आज समझने वाले हैं। एक्सपर्ट का कहना है कि इंडिया को सब लोग बहुत ही करीब से देख रहे हैं कि वो किस तरह से किसका फेवर ले रही है, Israel का फेवर ले रही है तो उसकी जो टाइज है ना गल्फ ऑफ और अरब वर्ल्ड के साथ में, वो कहीं ना कहीं इम्पैक्ट करेगी। तो इंडिया के ऊपर सबकी नज़र है, सिर्फ मेरी नहीं। तो कहानी गाइज आप लोगों को तो पता है शुरू कब से हुई थी कहानी, अक्टूबर सेवन से शुरू हुई थी। अब बात ये है ना यहाँ पे कि Israel और hamas का कॉन्फ्लिक्ट जो है उसके ऊपर आपको पता है टेम्पररी पॉज लग चुका है। एक म्यूचुअल सीज फायर के ऊपर क्या हुआ है, सीज फायर के ऊपर आई है यहाँ पे बात, राइट। एंड एक दिन तो हो भी गया है, कुछ हॉस्टेजेस को आ, का लिस्ट आ भी गया है, सेकेंड लिस्ट भी आने वाला है हॉस्टेजेस का, राइट। तो दोनों Israel और hamas दोनों एक म्यूचुअल इसके ऊपर आया है कि चार दिन का सीज फायर करेंगे एंड जो हॉस्टेजेस है उनको hamas रिलीज करेगी। ओके, सो क्या हुआ ना, फ्राइडे को प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी जो है उन्होंने होस्ट किया टू सेपरेट वर्चुअल समिट, जिसके बारे में मैंने आपको बताया था ना, और उसमें से एक थी जी ट्वेंटी की concluding summit. So guys, G twenty की प्रेसिडेंटशिप इस बार इंडिया के पास थी, जो कि थी एटीन समिट जो भारत में हुई थी, और अब नाइनटीन समिट कहाँ होने वाली है, मैंने आपको पहले भी बताया था, ब्राजील, ब्राजील में होने वाली है नाइनटीन समिट, राइट। उसी के साथ साथ सेकेंड एडिशन हो रहा था voice of global south summit के बारे में। तो होता है ना, अगर देखो एक नॉर्मल सी बात ले लो, क्लासरूम में अगर टीचर ने स्टूडेंट को थप्पड़ मार दिया तो वो कितना हॉट टॉपिक हो जाता है और जहाँ देखो वहाँ उसी की चर्चा होती है, राइट। जहाँ देखो घर में भी अगर कोई एक पॉइंट, एक टॉपिक निकल के आ गया है ना, तो उसी के बारे में चर्चा हो की जाती है हर जगह पे। उसी तरीके से ना जो Israel- hamas कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है ना, चाहे जी ट्वेंटी समिट हो, then voice of global south हो, टू प्लस टू डायलॉग हो, जो इंडिया यूके और इंडिया ऑस्ट्रेलिया में अभी अभी हुए थे, राइट। हर जगह पे चर्चे किसके हैं? चर्चे हैं Israel और hamas कॉन्फ्लिक्ट के ऊपर। कौन क्या स्टेटमेंट दे रहा है, समझ रहे हो इस बात को, कौन क्या स्टेटमेंट दे रहा है, कौन सी कंट्रीज क्या बोल रही है, इसके ऊपर सबकी आंखें टिकी हुई है। जैसे कि हमारे जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर है एस जयशंकर जी, वो यूके गए थे टू प्लस टू डायलॉग के लिए along with Rajnath Singh, right. वहां पे भी उन्होंने कई सारी बातें की एंड उसी के साथ साथ ऑस्ट्रेलिया एंड इंडिया के बीच में भी सब टू प्लस टू डायलॉग्स हुए थे, उसमें भी बहुत सारी बातें हुई रिलेटेड टू Israel और hamas कॉन्फ्लिक्ट। तो यहाँ पे ना जो इंडिया का स्टैंड है ना वो देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब क्या बोल रहे, बोल रही है इंडिया, क्या बोल रहा है इंडिया का स्टैंड। सो, सात अक्टूबर को जो टेरर अटैक हुआ था ना, कहानी मैं आपको थोड़ा सा बता दूं, सात अक्टूबर को टेरर अटैक हुआ था Israel में, Israel गाजा बॉर्डर पे। और ये किसने किया था? hamas ने किया था, जिसकी वजह से बारह सौ लोगों की जान चली गई थी, ओके। एंड उसके बाद क्या हुआ, Israel भी भड़क गया और उसने भी क्या करना शुरू कर दिया, बॉम्बार्डमेंट शुरू कर दिया, जिसमें अभी तक ऐसा कहा जाता है गाइस तेरह हजार लोग मारे जा चुके हैं and has been multi layered. So Modi government जो यहाँ पे है ना वो कंडेम कर रही है टेररिज्म से, कि terrorism in the strongest language, and वो Israel के बाजू में, Israel के साथ खड़ी है किस चीज़ में, कि ये जो अटैक हुआ है ना ये टेररिस्ट अटैक है, ये टेररिज्म से रिलेटेड है और भारत यानी कि हमारा इंडिया किसी भी तरीके से टेररिज्म को सपोर्ट नहीं करता है। समझ रहे हो इस बात को। Although further has designated Hamas as terror group, की hamas एक टेरर ग्रुप है, लेकिन government has called on Israel for restraints, dialogue and diplomacy. हमारी सरकार क्या बोल रही है Israel को कि आप लोग क्या करिए, आप लोग बातचीत करिए, डिप्लोमेटिक तरीके से इसको सॉल्व करने की कोशिश कर रहे करें, क्योंकि इससे क्या हो रहा है अल्टीमेटली सी गाइस कौन पिस रहा है। इस फोटो में आप देख रहे हो ना, जो आम आदमी है ना वहाँ का, जो आम, जो मैंगो पर्सन है, जो सिविलियंस है, उनकी डेथ हो रही है, वो सफ़र कर रहे हैं। और इसीलिए इंडिया के साथ साथ along with US and Australia सब क्या बोल रहे हैं कि एक ह्यूमैनिटेरियन पॉजेस होने चाहिए इस बॉम्बार्डमेंट को, राइट। ये जो बॉम्ब वगैरह फेंके जा रहे हैं इसके ऊपर एक पॉज लाना चाहिए, but has not so far called for a ceasefire. India ने नहीं बोला है कि एक सीज फायर पे आओ।
उल्टा India has reaffirmed its support. किस बारे में इंडिया सपोर्ट कर रहा है? टू स्टेट सॉल्यूशन का, कि भैया इसका एक ही सॉल्यूशन है, एक नहीं इसका दो सॉल्यूशन है, जो कि है two state solution. Two states, अभी पिक्चर में मत घुस जाना, टू स्टेट्स वापस से आओ वहां से, टू स्टेट सॉल्यूशन की यहाँ पे बात हो रही है, जहाँ पे सॉवरेनिटी होएगी, पैलेस्टीन एज अ स्टेट रहेगी, existing in peace alongside Israel, कि दोनों जो है वो आराम से को एग्जिस्ट कर पाएंगे, ये कहना है। Supported the socio economic welfare of Palestinian people. India ने पैलेस्टीनियन पीपल के सोशियो इकोनॉमिक वेलफेयर को गाइस सपोर्ट भी किया है, उसी के लिए हमने सत्तर ton, seventy ton of humanitarian assistance including 16.5 tons of medicine and medical supplies भी भेजी। कितनी? 16.5 tons of medical supplies भी भेजी गाजा को via Egypt, okay, past month में। बट उसी के साथ साथ क्या हुआ, Mister Jaishankar said at BRICS emergency meeting इस वीक में ये सारी चीज़ें जयशंकर जी ने बताई ब्रिक्स की जो इमरजेंसी मीटिंग हुई थी उसमें। But guys BRICS plus summit जो हुई थी ना, जो सारे लीडर्स ब्रिक्स के जिन्होंने अटेंड किया था, attended by all other leaders of 11 nation grouping, और इसको स्किप किया था इंडिया ने, include indicating a discomfort with the tough line taken by South Africa. देखो अगर मान लो किसी रिलेटिव ने आपको नोएता, नोएता नहीं, नौ, नौ, ठीक है, इनविटेशन, ठीक है, इनविटेशन दिया है उनके घर आने का, लेकिन आप उसको स्किप कर रहे हो, नहीं यार मेरे को उनके घर पे नहीं जाना है, मेरे को ये ये काम है, या मम्मी पापा आप लोग चले जाओ, मैं, मैं नहीं जाऊंगा, या मेरे को पढ़ाई है, या एनीथिंग, एनी रीज़न आप दे रहे हो, तो एक स्किप करने के पीछे एक कारण होता है। उसी तरीके से ना इंडिया ने भी इस ब्रिक्स प्लस समिट को स्किप किया, और उसका कारण क्या है कि साउथ अफ्रीका ने एक टफ लाइन ली है, एक टफ स्टेटमेंट लिया, and ICC that is International Criminal Court को कहा कि वो इन्वेस्टिगेट करे Israel for alleged war crimes, कि वॉर क्राइम्स जितने हो रहे हैं ना गाजा में उसके लिए इन्वेस्टिगेशन करा जाए, ऐसा साउथ अफ्रीका ने कहा। और सिर्फ इस वजह से इंडिया ने क्या किया, ब्रिक्स प्लस समिट में जाना स्किप किया था। Okay, but meanwhile at the United Nations India abstained from UNGA voting on October 26। United Nations General Assembly में अक्टूबर छब्बीस, अक्टूबर 26 को ना वोटिंग हुई थी, ओके, और इंडिया की Israel में सीज फायर होना चाहिए, वोटिंग किस लिए हुई थी, सीज फायर होना चाहिए कि नहीं, बट इंडिया ने इसमें पार्टिसिपेट नहीं किया था, लेकिन but voted in favour of other draft solution. In short India ने क्या किया था, अब्सटेन किया था। अब जो इंडिया ने इस पार्ट पे अब्सटेन किया है ना, तो वहां पे सवाल ये पूछा जाता है कि इंडिया भाई वेस्ट के साथ में है या ग्लोबल साउथ के साथ में है, ये तो सम, किसी को पता ही नहीं चल रहा है, ये इस तरफ है या फिर ये इस तरफ है, है किस तरफ एग्जैक्टली। ट्रेडिशनली अगर हम लोग बात करें ना तो हमारी लीडरशिप नॉन अलाइन मूवमेंट, कुछ याद आ रहा है, नैम, नॉन अलाइन मूवमेंट, हमारा नॉन अलाइंड पोजीशन था कोल्ड वॉर के टाइम से, राइट, जिसको दूसरी कंट्रीज ने भी ज्वाइन किया था और इंडिया का नाम है नैम मूवमेंट के लिए।
सो India's पोजीशन अगर हम लोग देखने जाए Israel और Palestine कॉन्फ्लिक्ट में, so is always align with global south, कि वो हमेशा से ग्लोबल साउथ के साथ ही और फुल सपोर्ट में थी पैलेस्टीनियन कॉज की। ओके, ऐसा नहीं है फुल सपोर्ट में थी। It has called for talks to end conflict, हमेशा कॉन्फ्लिक्ट को कैसे एंड करे, building a strong strategic defence, counter terrorism, इन सारी चीज़ों के बारे में उसकी बात चल रही थी। कोऑपरेशन, ट्रेड टाइज किसके साथ? Israel के साथ, सिंस 1992 आफ्टर डिप्लोमेटिक टाइज। अब हुआ ये कारगिल वॉर, कारगिल युद्ध जो हमारा था ना, कारगिल वॉर, उस टाइम पे Israel ने इंडिया को मदद की थी क्रूशियली, ओके एंड टाइमली। उन्होंने क्या शिप किया था? वेपन्स, एम्यूनेशंस, ये सारी चीज़ें। और वहीं से जो ये हमारा रिश्ता क्या कहलाता है ना, ये बनता चला गया, स्ट्रॉन्ग डिप्लोमेटिक टाइज बनते चले गए। सिर्फ इसी में नहीं, स्ट्रैटेजिकली हम लोग चीज़ों को कैसे टैकल करें, डिफेंस में कैसे टैकल करें, तो हमारा एक अटूट सा रिश्ता बन गया यहाँ पे कारगिल वॉर के बाद में। इसीलिए यहाँ पे ये सवाल उठा जा रहा है कि इंडिया क्या कर रही है भाई, वो वेस्ट के साथ है, ग्लोबल साउथ के साथ है, है किधर? अगर यूएस Israel के साथ है तो इंडिया का क्या पोजीशन है? ऐसा कहा जाता है ना, Israel including toning down condemnation, Israel air strikes on Gaza, कि इंडिया एक सॉफ्टनिंग लैंग्वेज यूज़ कर रहा है। यूएन में भी ये चीज़ देखी गई कि इंडिया एक सॉफ्टनिंग लैंग्वेज यूज़ कर रहा है एंड Israel के अगेंस्ट चीज़ें बोलने से या अपना स्टैंड क्लियर करने से थोड़ा सा थोड़ा सा कैसे वो बोलते भी है नहीं भी बोलते हैं, इस तरह का थोड़ा सा स्टैंड है। Although it voted regularly with the developing country to stop violence, developing country के साथ इंडिया खड़ा है कि भाई हमको भी चाहिए कि वायलेंस स्टॉप हो, लेकिन जब वोट करने की बारी आई अक्टूबर 26 को, तो इंडिया ने अब्सटेन कर लिया मोस्टली यूरोपियन कंट्रीज के जैसे, जिसमें 45 एब्सेंट एब्सेंटेंशंस था mostly from the European countries rather than 120 countries mostly from global south. मतलब यहाँ पे था 120 कंट्री जो ग्लोबल साउथ से थी और यहाँ पे 45 बताई ना मैंने यहाँ पे, हाँ 45, तो इंडिया इन 45 की तरफ थी क्योंकि उसने भी वोटिंग से अब्सटेन किया था। तो वही एक क्वेश्चन मार्क आ जाता है यहाँ पे कि भाई इंडिया है किसके साइड में। India also join the US led formulation of total condemnation, कि यूएस ने एक फॉर्मुलेशन जो लेड किया ना कि टोटल कंडेमनेशन होना चाहिए of October 7 terror attack का, एंड एक ह्यूमैनिटेरियन पॉज के लिए हम लोग बात करेंगे, जैसे ऑस्टेंसिबली टू अलाउ फूड, वहाँ उस एरिया में फूड अलाउड अलाउ करना चाहिए, फ्यूल हो गया, वाटर हो गया, right, into Gaza in between periods of Israeli bombardments, कि जब ये बॉम्बार्डमेंट्स वगैरह चल रही थी ना तो वहाँ पे जो गाइस बेसिक चीज़ें ना, जैसे खाना, पानी, राइट, फूड, फ्यूल, हमने देखा था अल शिफा हॉस्पिटल के बारे में भी मैंने सारी न्यूज़ कवर की थी उस टाइम पे। तो तभी भी हमारा स्टैंड यही था कि हम एक ह्यूमैनिटेरियन पॉज पे आना चाहते। उसी के साथ साथ टू प्लस टू डायलॉग्स जो इंडिया के यूएस एंड ऑस्ट्रेलिया के साथ में हुए थे ना, वहाँ पे भी इंडिया ने यही बोला था कि हम अग्री करते हैं ह्यूमैनिटेरियन पॉजेस के ऊपर। India stood apart from western countries that it has it has not thus further banned Hamas.
कि इंडिया ने अभी तक hamas को बैन नहीं किया है, बस डेजिग्नेट किया है कि टेरर ऑर्गेनाइजेशन है, लेकिन बैन नहीं किया। जैसे यूएस ने, यूके ने, स्विट्जरलैंड ने, जर्मनी ने, इनने उन इन्होंने hamas को as a terrorist organisation designate कर दिया ऑलरेडी, ठीक है, in an effort perhaps to push India to do so. Israel ने इसी वीक लश्कर ए तैयबा, आज छब्बीस ग्यारह है, छब्बीस ग्यारह से आपको क्या याद आ रहा है, आज कौन सा दिन है? मुंबई के ऊपर टेरर अटैक हुआ था, छब्बीस ग्यारह टेरर अटैक, राइट, जिसमें कुछ इजरायली विक्टिम्स भी थे। पंद्रह साल हो गए इस इंसिडेंट को एंड आज ही के दिन हम इसके बारे में बात कर रहे हैं। और ऐसा कहा जा रहा था कि इस अटैक के पीछे लश्कर ए तैयबा का हाथ है। अब भी इसी वीक में Israel ने क्या कर दिया है, लश्कर ए तैयबा को बैन कर दिया है, राइट, और देख रहे हैं कि अब इंडिया क्या करेगा इसके ऊपर। बट गाइस सवाल बस ये उठता है ना यहाँ पे कि Israel के साथ हम रहे, ठीक है, या पैलेस्टीन के साथ हम रहे, हम हैं कहाँ पे? ये, ये बहुत ही ज़्यादा बड़ा मुद्दा है, क्योंकि ये बच्चों का खेल नहीं है ना कि इस साइड में हो जाओ या इस साइड में हो जाओ। डेवलपिंग, डेवलप्ड कंट्री इस साइड है, ठीक है, यूरोपियन कंट्रीज इस साइड है, तो हम इस साइड में हो गए और हम इस साइड में नहीं हुए, ऐसा नहीं होगा ना। पैलेस्टीन के साइड में रहने या Israel के साइड में रहने से इंडिया के ऊपर बहुत सारे इम्पैक्ट हो सकते हैं। कैसे? क्योंकि वेस्ट एशिया के टाइज के ऊपर हमारे इम्पैक्ट हो सकते हैं। इस वजह से India's relation with Israel have been increasingly dehyphenated from its ties with Palestine. Many experts have suggested that बहुत सारे चेंजेस होंगे अगर इंडिया Israel को फेवर करेगी ना, तो गल्फ और अरब वर्ल्ड के साथ इंडिया के जो संबंध है ना उसके ऊपर भी एक कैलकुलेटेड रिस्क आने के चांसेस है। Each country has a rich history of ties with India. हमारा कंट्री ऐसा है ना कि सारे कंट्रीज के साथ हमारे जो भी संबंध है ना उनकी एक मस्त वाली प्रॉपर वाली अमीर हिस्ट्री है यार, बहुत अच्छी अच्छी हिस्ट्री है हमारी। जैसे कि India has build special ties with UAE and Saudi Arabia, कि हमारा यूएई और सऊदी अरेबिया के साथ में क्या है, स्पेशल टाइज है। उसी के साथ साथ calculating the normalisation of ties, ties between them and Israel is the only matter of time, कि ये जो Israel कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है ना ये समय का बात है, बोलते हैं ना ये समय भी गुजर जाएगा तो ये समय भी गुजर जाएगा गाइस। उसी के साथ साथ आपको पता है इंडिया Israel यूएई यूएस करके ट्रेड इनिशिएटिव भी रिसेंटली लॉन्च किया गया था। एंड इसको कैसे भूल सकते हो हम, India Middle East Europe economic corridor, ठीक है, जो कि जिसके ऊपर सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट हुआ है Israel hamas कॉन्फ्लिक्ट का। उसी वजह से जो स्ट्रॉन्ग रिएक्शन है ना Arab League and Organisation of Islamic Cooperation के स्ट्रॉन्ग रिएक्शंस है, इसके ऊपर इम्पैक्ट कर रहा है Israel hamas वॉर। एंड इस चीज़ को कैसे आगे लेके जाया जाएगा India Middle East European corridor को। When asked this week, US ambassador to India Eric Garcetti accepted that the conflict could pause infrastructure initiatives. जब इंडिया को पूछा गया ना कि इस कॉन्फ्लिक्ट से क्या हो सकता है, जब ये बात हुई तो यूएस के जो एम्बेसडर है टू इंडिया एरिक गैसेटी, उन्होंने ये चीज़ एक्सेप्ट की और ये भी कहा कि इस कॉन्फ्लिक्ट की वजह से क्या होगा, इंफ्रास्ट्रक्चर इनिशिएटिव जो है ना उसके ऊपर फुल स्टॉप नहीं लेकिन पॉज लग जाएगा। हम वीडियो पॉज करते हैं ना और उसके बाद फिर बटन दबाते प्ले हो जाता है, उसी लिए थोड़े टाइम के लिए स्थगित हो जाएगा, थोड़े टाइम के लिए पॉज हो जाएगा, but that in a long term ये प्लान्स वगैरह सारी चीज़ें जो है वो देखी जाएगी। उसी के साथ साथ India tie with Iran, Iran की जब बात आती है ना, ईरान Israel का चीफ एनिमी है ऐसा कहा जाता है, लेकिन इंडिया और ईरान के जो संबंध है वो काफ़ी अच्छे हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पे हमारा चाबहार पोर्ट भी है and international north south transport corridor to Central Asia and Russia, ये भी अफेक्ट हो सकता है। If it seems that the Modi government is choosing one side more clearly than another, अगर हम लोग इस साइड में रहे तो इस तरफ इम्पैक्ट पड़ेगा ईरान पे, ठीक है, हम लोग इस साइड रहे तो किस तरफ इम्पैक्ट पड़ेगा, तो हम किसकी साइड है, हम लेफ्ट है कि हम राइट है। अभी तक तो फिलहाल देखा जा रहा है कि हम एक नॉन अलाइंड साइड के ऊपर है, इस, इस पॉइंट तक हम पहुंच सकते हैं क्योंकि 26 अक्टूबर को जो वोटिंग हुई थी उसमें इंडिया ने अब्सटेन कर रखा था। That means ना वो लेफ्ट में है ना वो राइट में है अभी तक। क्यों? क्योंकि बहुत सारी चीज़ें, अ, इसमें उलझे हुए, पेंडुलम देखा है आपने, उसमें कैसे वो थ्रेड्स जो है वो उलझे हुए रहते हैं, वैसे ही उलझे हुए रिश्ते हैं, राइट। एक का इम्पैक्ट दूसरे के ऊपर होता ही जाएगा, एक dependency because of globalisation. Okay, Israeli companies ने तो ये भी कहा है कि हम लोग क्या करेंगे, जो पैलेस्टीनियन वर्कफोर्स है ना उनको रिप्लेस करेंगे विद इंडियन वर्कर्स, एक लाख पैलेस्टीनियन वर्कफोर्स को। बट हम क्या सोच रहे हैं, New Delhi has thus not far jumped at the idea. हम तुरंत से नहीं कूद गए, उन्होंने बताया हम कूद गए, हाँ आ गए आ गए आ गए, एक लाख वर्कर्स आ गए, नहीं, हमने ये भी देखा है कि गल्फ कंट्रीज में हमारे आठ मिलियन इंडियन लोग काम कर रहे हैं, समझ रहे हो, आठ मिलियन। एंड अगर हमने कोई भी गलत स्टेप उठाया तो ये सारी चीज़ें उनके ऊपर भी बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करेगी गाइस, समझ रहे हो। ये बस लेफ्ट या राइट की बात नहीं है, ये बात है लेफ्ट और राइट के बाद में बैलेंस की, बीओपी बैलेंस ऑफ पावर की, किस तरह से हम लोग एक प्रॉपर इक्विलिब्रियम, एक प्रॉपर बैलेंस क्रिएट करके रख रहे हैं, राइट, कि यहाँ से भी वहाँ से भी हर जगह से, क्योंकि वो इम्पैक्ट करेगी। सो गाइस, आपको क्या लगता है इसके बारे में नीचे कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। And if you have any doubt या आपको आपके करियर के किसी भी पड़ाव पे गाइडेंस की ज़रूरत है, काउंसलिंग की ज़रूरत है, तो इस हेल्पलाइन नंबर पे आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हो गाइस। एंड हमारा टेलीग्राम एंड व्हाट्सएप ग्रुप का जो लिंक है ना वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उसके ऊपर क्लिक करके पक्का से ज्वाइन करना। चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं कल इसी तरीके से एक न्यू धमाकेदार आर्टिकल के साथ। Bye everyone, take care.